हेलो बच्चों, आज हम स्फेरिकल मिरर्स यानी कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी यानी कि Focal Length और फोकस वो दोनों ही निकालेंगे और पता करेंगे कि कैसे निकलता है। तो देखिए मेरे हाथ में एक मिरर है यानी एक दर्पण है, इसके नाम है अवतल दर्पण। ये जहाँ से चमकीला है हिस्सा, ये हिस्सा इसका गहरा है और पीछे वाला हिस्सा जहाँ पॉलिश की है वो ज़रा इसमें उभार है। तो ऐसे जो मिरर होते हैं, ऐसे जो दर्पण होते हैं, इनको हम बोलते हैं अवतल दर्पण या फिर CONCAVE MIRROR। तो ये CONCAVE MIRROR है और इस CONCAVE MIRROR का आज हम फोकस और Focal Length और centre of curvature, radius of curvature निकालेंगे। देखिए बुक्स में हम पढ़ते रहते हैं इन शब्दों को, मगर हमें ये पता नहीं होता है कि ये क्या है। हो सकता है आपके स्कूल्स में कराया हो तो आप एक बार रिवाइज हो जाएगा, और अगर नहीं कराया है तो आप समझ जाएंगे कि ये सब क्या होते हैं। मैंने देखिए एक लाइन खींची है काले रंग से ये, और इसको मैंने 90 डिग्री के एंगल पर एक दूसरी लाइन खींची है रेड कलर से, एक पॉइंट बनाया है। इस पॉइंट पर मैं एक जो हमारे पास लेंस स्टैंड है उसको रखूँगा और कोशिश करूँगा कि इसका लेंस स्टैंड जो है बीच में इस पॉइंट पर आए, और लेंस स्टैंड में मैं अब ये CONCAVE MIRROR यानी कि अवतल दर्पण रख दूंगा। और अवतल दर्पण का जो केंद्र है वो यानी कि पॉइंट, सेंटर पॉइंट है वो इस पॉइंट के ऊपर आना चाहिए। ठीक हो गया। तो अब हमने इस तरह से रख दिया है इसको। अब जो CONCAVE MIRROR है यानी अवतल दर्पण है, इसके हमने निकालनी है Focal Length और फोकस। तो मैं देखिए यहाँ पर एक मेरे पास ये कैंडल है, एक मोमबत्ती है, और मैं इसको इससे कुछ दूरी पर रख दूंगा और इस जो कैंडल है इसको मैं जलाऊंगा, और जलाने के बाद जो इसकी लौ होगी उसको, उसका मैं इस एक पर्दे में इसका, जो प्रतिबिंब होता है, जो इमेज होती है वो लेने की कोशिश करूँगा। और जहाँ पर हमें इमेज मिल जाएगी वो जगह जो होगी उसकी फोकस होगी मिरर की, और इससे जो यहाँ पर सेंटर है यहाँ से उसकी जो जहाँ पर हमें वो इमेज मिलेगी उसकी दूरी को हम बोलेंगे Focal Length। तो इसके लिए पहले मुझे मोमबत्ती जलानी पड़ेगी। मैं मोमबत्ती जला लेता हूँ और फिर मैं लाइट बंद कर दूँगा और कमरा में अंधेरा हो जाएगा, क्योंकि अंधेरे में जो है इसका मोमबत्ती की लौ जो है वो साफ-साफ हम पर्दे पर उतार सकते हैं। और पर्दे के लिए मैं एक सफ़ेद रंग का कागज़ लूँगा जिस पे कि मैं इसका इमेज लूँगा। तो मैं लाइट बंद कर देता हूँ। देखिए ये मेरे पास एक पर्दा है, ये एक स-, सफ़ेद रंग का कागज़ है, मैं इसको पर्दे के रू-, तरह ले रहा हूँ और इस पर्दे पर मैं इस जो हमारी कैंडल की लौ है उसका इमेज लूँगा। इमेज जो है वो उल्टी आनी चाहिए और छोटी आनी चाहिए। जिस जगह पर इमेज आएगी हमें मिलेगी वो जगह जो होगी, अ, फोकस होगी, और, अ, पी से यानी कि इसके पोल से उसके फोकस तक की दूरी को हम बोलेंगे Focal Length। तो देखिए मैं इसको इसके बीच में रखता हूँ पर्दे को और कोशिश करता हूँ इसकी इमेज लेने की। तो एक बात ध्यान में रखनी है यहाँ पर कि नीचे की जगह हमको ये छोड़नी पड़ेगी जिससे कि इसकी इमेज मिरर में बन पाए। और जहाँ पर भी शार्प बिल्कुल एक इमेज मिलेगी और छोटी होगी मैं वहाँ पर रुक जाऊँगा और उसके नीचे एक निशान लगा दूंगा।
देखिए यहाँ पर कहीं एक ये एक इमेज मुझे मिल रही है यहाँ पर ये, तो मैं इसके ठीक नीचे एक निशान लगा देता हूँ वाइट बोर्ड पर एक अंदाजे से यहाँ। देखिए आप ये देख रहे होंगे ये छोटी सी इमेज मिल रही है, उल्टी है ये, तो मैंने निशान लगा दिया है और मैं लाइट खोल दूंगा। लाइट बंद करी थी तो यहाँ पर ये जो लाल रंग का निशान है ये मैंने निशान लगाया था। अब मैं इस निशान से और ये जो मैंने काली लाइन खींची थी इस लाइन तक की दूरी को नाप लूँगा। तो मेरे पास ये स्केल है और मैं यहाँ से इसकी डिस्टेंस नाप लेता हूँ। तो लगभग ये आठ सेंटीमीटर यानी एट सेंटीमीटर की डिस्टेंस आ रही है। तो यह इसका जो फोकस है वो हो गया एट सेंटीमीटर। और इसको मैं अभी यहाँ पर इस पॉइंट से यहाँ तक के लिए एक पैरेलल लाइन खींच लेता हूँ, यानी मैं यहाँ से भी एक लगभग एट सेंटीमीटर की एक पॉइंट बना लेता हूँ जिससे कि हमें एक पैरेलल लाइन मिल जाए। एक पॉइंट ये हो गया, अब इनको हम मिला लेंगे तो ये हमारी एक पैरेलल लाइन हो जाएगी। ये देखिए एक पैरेलल लाइन हो गई। अब यहाँ पर ये जो रेड कलर की लाइन है ये जहाँ पर इस ब्लैक लाइन से मिलेगी वो हमारा हो जाएगा फोकस। तो मैं इसको भी आगे बढ़ा लेता हूँ। देखिए ये यहाँ पर जाके मिल रही है, तो ये इस यहाँ पर जाके मिल रही है। तो ये हमें हमें दो पॉइंट मिल गए, एक पॉइंट हमारा ये हो गया और एक पॉइंट हमारा ये हो गया। तो ये जो है हमारा पॉइंट, इसको बोलते हैं पोल और हिंदी में इसको बोलते हैं ध्रुव, और इसको हम डिनोट करते हैं पी से। ठीक है, अब इसके बाद देखिए जो हमने यहाँ पर हमने जो हमारी मोमबत्ती की लौ थी उसका एक हमें इमेज मिला था उल्टा, यानी उल्टा प्रतिबिंब मिला था और उसको हमने नोट कर लिया था। तो, तो ये जो हमें जगह मिली थी जहाँ पर हमें मोमबत्ती, ये मोमबत्ती की लौ का उल्टा इमेज मिली थी, उल्टा प्रतिबिंब मिला था, वो जगह हमारी वो पॉइंट हो गया फोकस। और, और यहाँ से पोल से और फोकस जो होता है पॉइंट उसकी दूरी को हम आपको पता होगा क्या बोलते हैं, Focal Length, यानी कि जो P, ये P है और ये F है, तो P F equals to क्या बोलते हैं इसको, Focal Length है ये, यानी फोकस दूरी, हिंदी में बोलते हैं फोकस दूरी। तो हमारी फोकस दूरी कितनी हो गई जो हमने अभी नापी थी, यानी कि फोकस दूरी हो गई हमारी पी एफ एट सेंटीमीटर हो गई। ठीक हो गई ये पे। अब आपको ये भी पता होगा कि जो P से F तक की दूरी यानी Focal Length है उसको अगर हम डबल कर लेते हैं तो हमें मिल जाता है Centre of Curvature. तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले इस जो हमने लाइन खींची ब्लैक वाली, इसके पैरेलल एक लाइन खींच लेंगे ठीक उतनी दूरी की जितनी की हमने पी एफ खींची थी, यानी एट सेंटीमीटर। तो यहाँ से भी हम एक सेंटीमीटर नाप लेते हैं, ये मिल गया यहाँ पर पॉइंट यहाँ, और थोड़ा दूर यहाँ से नाप लेते हैं तो दूसरा मिल गया हमको यहाँ, और हम इनको मिला लेते हैं तो लगभग ये पैरेलल हो जाएंगे, ये तीनों लाइंस जो हैं पैरेलल हो जाएंगी। ठीक है, हमको ये लाइन मिल गई। अब हम क्या करते हैं, जो ये रेड वाली लाइन हमने पहले खींची थी उस लाइन को हम आगे बढ़ा लेते हैं।
इस पॉइंट से यहाँ तक हम इसको आगे बढ़ा लेते हैं। ये देखिए, ये मिल गया आगे, ये पूरी लाइन हमने एक कर ली। तो ये जो पोल से ये लाइन गई है फोकस से होती हुई और आगे बढ़ी है ये यहाँ पर इस पॉइंट पे, तो एक हमें एक नया पॉइंट मिल गया। इस पॉइंट को हम बोलेंगे Centre of Curvature यानी कि वक्रता केंद्र। तो हम इसको बोलेंगे Centre of Curvature यानी कि वक्रता केंद्र, और इसको हम सी से डिनोट करते हैं। और देखिए ये तीन चीज़ें हमको मिली, एक मिला पोल, एक मिला फोकस, एक मिला वक्रता केंद्र। अब हमें ये पता चल गया कि पी से एफ एफ तक की दूरी, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की दूरी जो है उसको बोलते हैं फोकस दूरी। अब दूसरी चीज़ ये है कि पोल से Centre of Curvature तक की जो दूरी है यानी कि पी और सी, पी से सी तक की दूरी, ये हो कितनी, ये हो गई एट और एट सिक्सटीन सेंटीमीटर। इसको हम बोलते हैं पीसी जो होगा वो होगा वक्रता त्रिज्या या फिर radius of curvature, इसको हिंदी में बोलते हैं वक्रता त्रिज्या। तो मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में बताते जा रहा हूँ, जैसे कि जो हिंदी वाले बच्चे हों वो हिंदी में समझ जाएं और जो इंग्लिश में पढ़ते हैं बच्चे वो इंग्लिश में समझ जाएं। तो ये हो गया वक्रता त्रिज्या। तो ये तीन बातें हो गई। तो देखिए हमने अभी तक क्या पढ़ा, पहले हमने देखा कि ये पोल होता है, पोल यानी कि ध्रुव, जहाँ पर जो कि मिरर का सेंटर पॉइंट होता है, वहाँ से ये जो दूरी होती है फोकस तक की उसको बोलते हैं Focal Length यानी फोकस दूरी, वो निकली हमारे एट सेंटीमीटर। और पोल से जो Centre of Curvature यानी वक्रता केंद्र तक की दूरी होती है उसको बोलते हैं हम radius of curvature यानी वक्रता त्रिज्या। एक बात, दो बातें, ये तीन बातें ये हो गई। अब इसके अलावा एक बात और इंपॉर्टेंट है इसमें जो हम पढ़ते हैं कि जैसे हमारे पास ये स्फेरिकल मिरर है यानी ये एक हमारा CONCAVE mirror है, अवतल दर्पण है, तो इसके जितना ये इतने जगह जो है यहाँ से यहाँ तक की दो लंबाई है, अपर्चर बोलते हैं उसको, द्वारक, यानी जितने में आ, कोई आ, जो लाइट की रेज है वो आ सकती है। तो हम इसको नापते हैं तो ये अलग अलग देखिए यहाँ से आ रहा है पाँच सेंटीमीटर, तो पाँच सेंटीमीटर यानी हमारा जो अपर्चर है वो हमारा हो गया पाँच सेंटीमीटर। इसको बोलते हैं द्वारक, यानी जो ये एक मिरर है हमारा यहाँ से यहाँ तक की दूरी ये हो गया, इसको बोलते हैं इंग्लिश में अपर्चर और हिंदी में बोलते हैं द्वारक। तो ये कुछ बातें आपको समझ में आई होंगी। देखिए इसमें एक बात और इम्पोर्टेंट है कि Centre of Curvature मतलब ये है कि जो ये स्फेरिकल मिरर है अगर ये पूरा होता तो उस मिरर स्फेयर स्फेयर का यानी गोले का सेंटर होता ये, इसको बोलते हैं Centre of Curvature. और ये जो है Focal Length का दुगना होता है, यानी पी से एफ तक की दूरी जो आठ सेंटीमीटर थी तो ये पी से सी तक की दूरी जो है वो सोलह सेंटीमीटर हो जाएगी, क्योंकि ये Focal Length का दुगना होता है जो हमारी radius of curvature होता है पीसी। तो हम इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि P C is equals to two into P F, ये भी हमारा एक हो सकता है formula. Radius of curvature जो है, radius of curvature is equals to two into focal length, ये हम लिख सकते हैं। तो ये भी एक फॉर्मूला आपको पता होगा क्या होता है। हमारी कैंडल थी कि हम लोग देखते हैं बुक्स वगैरह में कि हम लोग कैंडल्स को आमतौर पे तीर के निशान के तौर पर एरो दिखाया जाता है, ऊपर को निशान दिखाया जाता है एरो, इस तरह का एरो दिखाते हैं ना। तो यहाँ पर हम इस कैंडल को भी ये एरो ही समझेंगे। यहाँ पर ये कैंडल हमारी ये जल रही है, तो हम एरो की जगह कैंडल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि कैंडल का इस्तेमाल करने पर उसका जो इमेज है वो आसानी से मिल जाती है, अंधेरे में साफ साफ दिख जाता है। अब एक बात इसमें मैं आपको और बता दूं कि जो मिरर का, मिरर तो हम यहीं रखेंगे पोल में, ठीक है, ऐसे ही रखेंगे हमेशा, क्योंकि हमें इसका इमेज देखना है। मगर जो कैंडल है उसकी जो जगह है वो बदलती रहती है कि अब आपकी बुक्स में है कि उसको हम अगर इन्फिनिटी में रखेंगे तो उसका, यानी अनंत में रखेंगे तो उसका जो है इमेज कहाँ बनेगी, उसको हम Centre of Curvature में रखेंगे या इसके आर पार रखेंगे तो उसकी इमेज कहाँ बनेगी, Centre of Curvature में रखेंगे तो इमेज कहाँ बनेगी, इन दोनों के Focal Length, फोकस और Centre of Curvature के बीच में रखेंगे तो कहाँ बनेगी, ये फोकस में रखेंगे कहाँ बनेगी। तो इसके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाऊँगा जिसमें कि आपको पता लग जाएगा कि ये इसकी जो अलग अलग इमेज कैसे बनती है, सीधी बनती है कि उल्टी बनती है, और रियल होती है कि वर्चुअल होती है, यानी आभासी होती है कि वास्तविक होती है। इसका एक अलग वीडियो मैं बनाऊंगा। तो देखिए आगे भी मैं आपको इस तरह की वीडियो भेजता रहूँगा और आपसे आ, मिलता रहूँगा। तो आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरीके के मैं और प्रैक्टिकल्स या एक्सपेरिमेंट्स मैं आपको देता रहूँगा, बना भेजता रहूँगा। चैनल में जो बेल आइकन है उसको दबाएं, जो बेल आइकन दबाएंगे तो आपको मेरे नए नए Videos आते रहेंगे, वो आप मिलते रहेंगे। तो आपने ये वीडियो देखा, इसके लिए thank you.